श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि आज है 14 मई यानी कि मंगलवार का बहुत ही विशेष दिन। ये मंगलवार विशेष पता है क्यों है? क्योंकि इस दिन है हनुमान पुष्य योग, है ना। और अगर आपको अपनी फैमिली में, परिवार में बहुत सारी खुशियां चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए है। बस कुछ भी नहीं करना, आज रात में सरसों के तेल का दो दीपक अगर आपने अपने घर पे जला दिया ना तो आपकी फैमिली, आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहेगा। कभी उन्हें लाइफ में पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, ठीक है ना। वो दो दीपक हमें कहां पे लगाने हैं, कैसे लगाने हैं, कौन सा दिया लगाना है, इसकी बात करेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा। अब यहाँ पे स्क्रीन पे आप सभी लोग को एक दीपक दिख रहा है, तो हमें एक नहीं लेना है, आपको दो मिट्टी का दिया लेना। कितने लोगे? दो मिट्टी के दीपक लेंगे। अब ये दोनों दीपक लगाने का तरीका अलग है। सबसे जो पहला दीपक होगा मिट्टी का, उसमें आपको डालना होगा तिल का तेल। क्या डालोगे? उसमें आपको तिल का तेल डालना है और उसके बाद में इसमें आपको गोल बत्ती का दिया लगाना। कौन सा लगाओगे? गोल बत्ती का दिया लगाएंगे। फिर आप इस दीपक को लेकर के जहां कहां पे जाएंगे, अपने ही घर में जहां पे बजरंग बली की फोटो मूर्ति प्रतिमा हो, जो तिल के तेल का दिया है वो आपको लगाना होगा बजरंग बली के पास में। अपने पूरे परिवार का नाम और गोत्र बोल करके इस दीपक को जलाएंगे और उसके बाद में इसी दीपक के अंदर एक चुटकी काला तिल आपको जरूर से जरूर डालना होगा, जिससे आप बजरंग बली को खुश कर सकते हैं। वहां पे बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे, विनती करेंगे अपने परिवार के लिए, अपने परिवार की खुशियों के लिए। पहले दीपक की तो बात हमने यहाँ पे कर ली। अब बात करते हैं दूसरा दीपक आप कहाँ लगाओगे। ये जो मिट्टी का दिया हमने बताया, पहला दीपक लगा दिया। अब इस दूसरे दीपक में आपको डालना होगा सरसों का तेल। क्या डालोगे? सरसों का तेल डालेंगे। और सरसों के तेल डालने के बाद में इस दीपक को उठाएंगे। आपके घर का जो मेन गेट होता है, जो लोहे वाला दरवाजा नहीं होता जिससे हम अपने घर के बाहर चले जाते हैं, तो उसी दरवाजे के बाहर, चाहे तो इस साइड में या फिर इस साइड में कहीं पे भी उस दीपक को आपको फिर से रखना है। और आपको फिर से गोल बत्ती का दिया आपको बालाजी के नाम से, किसके नाम से लगाओगे? बालाजी के नाम से गोल बत्ती का दिया लगाएंगे। साथ ही साथ दो लौंग लेना है। क्या लोगे? दो लौंग। और उसी दोनों लौंग को परिवार की खुशियों के लिए अगर आप इस दीपक के अंदर डाल देते हैं तो आपकी फैमिली में, आपके परिवार में कभी कोई संकट नहीं आ सकता। आपकी पूरी फैमिली, आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहेगा। एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखेंगे, जो दीपक आप बजरंग बली जी के पास में लगा रहे हो, भगवान के पास में लगा रहे हो, उसमें आपको काला तिल डाल के जलाना होगा। लेकिन जो दीपक आप अपने घर के मेन गेट के पास में लगा रहे हो उसमें आपको लौंग डाल करके दीपक को जलाना होगा। दोनों तरीका अलग है, दोनों दीपक अलग अलग जलाने होंगे, तो बहुत ही ध्यान से करिएगा, ठीक है ना। चलो, तो पहले उपाय की तो हमने बात यहाँ पे कर ली है। आगे बढ़ लेते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये दूसरा उपाय आज के टाइम पे हर एक घर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है, और वो प्रॉब्लम है बीमारी को लेकर। भैया हमारे घर में लोग बीमार बहुत पड़ते हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, बीमारी हमारे घर से ख़त्म ही नहीं हो रही है, हम क्या करें? तो उसके लिए आप इस छोटे से उपाय को करिएगा, ठीक है ना।
उसके लिए आपको लेना होगा दूर्वा। गिन करके आपको ऑड नंबर में यानी कि विषम संख्याओं में दूर्वा लेनी है। जैसे चाहे तो आप एक ले लो, तीन ले लो, पाँच ले लो, सात ले लो, नौ ले लो, ग्यारह, इस तरीके से जितनी इच्छा हो ले लो, लेकिन वो विषम संख्याओं में दूर्वा होना चाहिए, ठीक है ना। ले लिया। लेने के बाद में आपको लेना होगा दूध। मैं फिर से बोल रहा हूँ, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। जो दूध लोगे वो आपको कच्चा दूध लेना है और वो दूध गौ माता का दूध होना चाहिए, है ना। समझ रहे हो मेरी बात को। आप इस दूध के अंदर क्या डालोगे, जितनी भी दूर्वा आपने ले रखी है, एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, जितनी भी दूर्वा ले रखी है उसमें डाल देंगे। फिर आप इस दूर्वा को उठाएंगे, आपके ही घर में, कहीं बाहर नहीं जाना है, आपके ही घर में जो बजरंग सॉरी जो शिव शंभू की फोटो, मूर्ति, प्रतिमा या शिवलिंग हो, उन्हीं के ऊपर आपको उस जल की धार को बहुत ही धीरे धीरे कुंदकेश्वर महादेव, फिर से बोल रहा हूं, नाम को नोट करिएगा, कुंदकेश्वर महादेव के नाम से अगर आप समर्पित कर देते हैं तो आपके घर की जो भी प्रॉब्लम्स होंगी, जो भी बीमारियां जिस भी इंसान को आपके घर में होंगी ना, वो प्रॉब्लम आपके घर की खत्म जरूर हो जाएगी, ठीक है ना। दूध का जल समर्पित करने के बाद में एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से जरूर समर्पित करिएगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, ठीक है ना। करना ज़रूर है सभी को, भूलना किसी को भी नहीं है। तो यहाँ पे दो उपाय की हमने बात कर ली है, आगे बढ़ लेते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। एक छोटी सी बात आपको बता दूं, काफ़ी ज़्यादा लोग कहते हैं भैया आप इतने सारे उपाय बताते हैं हम कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, सारे उपाय नहीं किए जाते। मैं, मैं बताता कितने उपाय हूँ, चार उपाय। चार उपाय में से जो एक उपाय आपके लिए अच्छे हों, आपके परिवार के लिए अच्छे हों, आपके लिए आसान हो, सबसे आसानी से कर सकते हो, कोई भी एक उपाय किया करो। सुनो सारे उपाय, लेकिन कोई करो एक जो आपके लिए अच्छे हों, आपकी फैमिली के लिए अच्छे हों, ठीक है ना। देखो अब बात करते हैं तीसरे उपाय की, लेकिन छोटा सा काम और कर दो, और वह वीडियो को जल्दी से कर दीजिए लाइक, और मेरे जितने भाई बहन आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना। देखो समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप सभी लोग को स्क्रीन पर दिख रहा होगा रोली चंदन। सबसे पहले बात करते हैं इस उपाय के बेनिफिट क्या होंगे, फायदे क्या होंगे। अगर आप कर्ज में डूबे जा रहे हो, यानी कि कोई ऐसा इंसान है जो आपका पैसा ले लिया है वापस नहीं कर पा रहा, या फिर कोई भी ऐसी दिक्कत आपके घर में चल रही है पैसों से रिलेटेड, तो आपको लेना होगा इस तरीके से रोली कुमकुम चंदन, ठीक है ना। इसको एक छोटी सी कटोरी में लेंगे, इसका बहुत ही गाढ़ा सा पेस्ट बनाओगे, बहुत ही गाढ़ा सा पेस्ट बनाएंगे, और उसके बाद में हमें लेना होगा इस तरीके से एक नारियल। क्या लोगे? एक नारियल। तरीका समझिएगा जो बताने जा रहा हूं। जो आपने रोली कुमकुम सिंदूर से एक गाढ़ा सा पेस्ट बनाया ना, आपको बालाजी के नाम से एक स्वस्तिक का निर्माण करना। देखो स्वस्तिक जैसे मैं बना रहा हूं ऐसे काट पीट के नहीं बनाया जाता, बट मुझे वीडियो बनानी है, थोड़ा वीडियो छोटा रहे इसलिए जल्दी बना दे रहा हूं, ठीक है ना। ऐसे स्वस्तिक बनाओ उस नारियल के ऊपर। अब इस स्वस्तिक वाले नारियल को लेकर के आपके घर में जितने भी रूम्स होंगे ना, जितने भी कमरे हों, सिर्फ वॉशरूम को छोड़ करके सभी कमरों में बालाजी का ध्यान करते हुए घूम लेंगे। किसका स्मरण करोगे?
बालाजी का ध्यान करते हुए घूम लेंगे। फिर आप इस नारियल को उठाएंगे और उठाने के बाद में बजरंग बली के आपके घर में जो भी फोटो मूर्ति प्रतिमा रखी हुई है मंगलवार के दिन वहां पे आपको ले जा करके समर्पित करना है। साथ ही साथ यह कामना करनी है कि हमारी कर्ज की समस्या है, ये इंसान हमारा पैसा वापस नहीं कर रहा या फिर मैं इस इंसान का पैसा वापस नहीं कर रहा हूं, हे बजरंग बली आप हमारे घर से इन समस्याओं को दूर करें। ऐसे प्रार्थना कर करके और आपको यह उपाय 3 मंगलवार लगातार करने हैं। कितने करोगे? 3 मंगलवार लगातार अगर आपने कर लिए तो जो भी कर्ज की समस्या आपके घर में चल रही होगी वो सारी समस्याएं आपके घर से खत्म जरूर हो जाएंगी, ठीक है ना। जो नारियल आपने अपने घर पे चढ़ाया था इस नारियल को फिर अगले दिन यानी कि बुधवार के दिन उठाएंगे और फिर बजरंग बली के मंदिर में ले जा करके रखाएंगे, ठीक है ना। बात आ रही क्या समझ में? उठा के नहीं लाना है, उसको रख करके आना है। तो यहाँ पे हम लोगों ने 3 उपाय की बात कर ली है। एक आखिरी उपाय की हम लोग बात करने जा रहे हैं जो कि बहुत छोटा सा और बहुत आसान सा उपाय है और इस उपाय को अगर आपने करते हैं तो आपकी फैमिली में बहुत सारी खुशियां आएंगी, कभी आपके घर में लड़ाई झगड़े नहीं हो सकते, हमेशा आपका पूरा परिवार खुश रहेगा, ठीक है ना। उसके लिए सबसे पहले ये समझो कि आपको कौन सी चीज़ों को लेना होगा। जैसे यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, पान का पत्ता दिख रहा है, तो आपको एक पान का पत्ता लेना। अब इसके ऊपर कुछ लगाना वगैरह नहीं है, पान के पत्ते के ऊपर एक पान का पत्ता लेंगे। साथ ही साथ आपको लेना होगा 2 लौंग। क्या लोगे? 2 लौंग, और दोनों लौंगों में जो फूल होगी वो लगी हुई होनी चाहिए। फूल ले लिया। साथ ही साथ आपको लेना होगा हरी वाली जो इलायची नहीं आती है, उस हरी इलायची को भी 2 हरी इलायची ले लेंगे और हरी इलायची को लेने के बाद में मिश्री के कुछ दाने लेंगे। इतने सारे चीज़ों को लेने के बाद में आपको इस एक दीपक को लेना होगा, ठीक है ना। और उसके बाद में इस दीपक के अंदर सबसे पहले आपको उस पान के पत्ते को रखना होगा, ठीक है ना। पान के पत्ते को रखने के बाद में जो आपके पास में लौंग है उसको रखेंगे, जो हरी इलायची होगी उसको रखेंगे और जो मैंने मिश्री के दाने बताए हैं उसको रख देंगे। फिर आप इस दीपक को उठाएंगे, आपके ही घर में जो बजरंग बली की फोटो मूर्ति प्रतिमा हो उन्हीं के पास में पूरे परिवार के अच्छे स्वास्थ्य, अच्छी कामना, अच्छी तरक्की के लिए अगर आप भोग लगा देते हैं तो आपकी फैमिली में कभी कोई संकट नहीं आ सकता, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकती, कभी कोई परेशानी नहीं आ सकती। एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, आप जब भोग लगा रहे हैं तो इसके अंदर तुलसी माता का एक पत्ता जरूर डालिएगा, ठीक है ना। भोग लगाने के बाद में अगले दिन बुधवार के दिन इस दीपक को उठाएंगे और किसी भी वट वृक्ष के नीचे यानी बरगद पेड़ के नीचे आप उठा करके रखाना। ये जो चौथा उपाय मैं आपको बता रहा हूं ये पूज्य गुरु जी की कथा के नहीं है, जबकि उनके उपाय ये उनकी किताब के हैं, जो उनकी किताब पंच तत्व आती है, ठीक है ना। तो उसी सारे उपाय मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। वीडियो अगर आपको पसंद आती हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। 4 उपाय बताए हैं जो आपकी फैमिली के लिए अच्छे हों, आपकी फैमिली के लिए अच्छे ज़्यादा लगते हों, उन उपाय को करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है या आपको मुझसे मैसेज पे बातें करनी है तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको सर्च करना होगा thenaturalplanet 108। वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से चैनल पे आ गए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।